तो नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल मैच मंत्रा पर देखें सब इंजिनियर की एक बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई हुए काफी अच्छा पोस्ट है इनका तो आज हम लोग सब इंजिनियर के पोस्ट की जो नई वैके और करना है कौन कौन से पोस्ट आई हूए मैकसिमम मिनीमल आपका चाहिए उसके बाद डारेक्ट रूप में कितनी और सभी सितनी है और सब इंजिनियर के पोस्ट के लिए तो इसके बारे विज़लों इस विडियो में जानेंगे बिबिदीओ करते हैं सबसे पहले हमदों मैं यहोई है इसमें पोस्ट क्या है ये इंजिनियर के लिए डूसरा है ड्राप्ष में टेक दिल्वाइब कोफिए इसके लिए क्या है ये ट्राप्ष मैं कद्राप्ष में का पोस्ट इसके लिए क्या क्या इलिजिबिलीटी रहने वाली है और आप मिनिमं क्या क्वालिफिकेशन रखते हैं जो कि आप इस फॉर्म को भरने के लिए इसलिए इन सब्सक्राइब करते हैं देखिए एज की सबसे पहले सबसे पहले की इंपोर्टेंट आपका क्या होगा इंपोर्टेंट है यह इसको इसको पहले से बना कर दखिए इसके बाद लास्ट डेट है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं इसके बाद इसका एक्जाम जो है वो 249 2022 को टेंगे डेट है यानि की समभावित है कि लगवर यह एक्जाम होगा आप सबसे पहले एज की बात कर लेते हैं मिनिमम एज कितनी चाहिए 18 वर्स के अगर आप हैं और आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की योगिता रखते हैं तो निश्ची तौर पर आप इस फॉर्म को बन सकेंगे इसका मैक्सिमम एज की बात कर पोस्ट दी हुई है तो सबसे पर बढ़ती के अंतरगत आ जाता है 218 पोस्ट जो सबसे ज्यादा है और इसमें एक पोस्ट ऐसा है जिसके लिए पर भी जौब आपको दी जा रही है तो वह है कॉंट्रेक्ट बेसिस पर 111 पोस्ट और इस पर जो बैक्लोग से आये होंगे उनके लिए है 248 पोस्ट टोटल कुल मिलाके जो आपके पास है 2557 पोस्ट के लिए यह रिक्ती आया हुई है ठीक है अब देखिए आपके लिए क्या चाहिए सबसे ज्यादा जरूरी आपके लिए कि कि इसके लिए तो सबसे पहले 10 प्लस टू आपने किया हुआ हो और उसक किलिए है तो huh person के लिए जो है डिप्लोमा मैं सी यह सीविल आपने संसे जो तो आपके लिए बहुत ही सुनार आपसर आपके दर्वाजें खट खटा रही है तो निसी तोर पर इस पॉर्म को जाकर आप बढ़िए इसके बाद कर लेते हैं फी कितना लगेगा तो जेंडर के लिए 560 रुपय और के लिए 310 रुपय की जो है चलान आपको लगेगी और देखिए यह जो यह जो पोश्ट निकली हुए यह एंपी पी इपी इसका रथ क्या होता है मद्ध प्रदेश प्रोफेशनल एक्जाम बोर्ड इनके द्वारा निकाली गई है तो मद्ध प्रदेश के जितने वी इसी तौर पर आपको एज में भी रिलक्सेशन मिलेगा और अगर आप मद्ध प्रदेश से नहीं है तो आपको जेनरल में कौन्द किया जाएगा और आपको फी जो है फाइव हंडेड और शिक्स्टी रूपीज आपको देने होंगे इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं क कि आपका एक्जाम सेंटर कहा का रह सकता है तो मद्ध पर्देश में कुछ टाउंस है जैसे बोपाल इंदोर जवलपूर ग्वालियर उज्जैन नीमच रितलाम मंसोर सागर सतना हनवा और सीदी इसके बाद रिवा इतने सेंटर्स आपके लिए आयोजित किये जाएंगे अब इनमें से आप किसी भी एक सेंटर को अप्लाइ करते बद जरूर चूज कीजिएगा बात रहे कि अप्लाइ कैसे करेंगे तो अप्लाइ को कैसे करना है यह जो इसके बारे में पूरा डिटेल्स जानकरी चाहिए आपको तो अगर मैं उसकी वीडियो बनाऊंगा पूरा तो आप इस वेबसाइट पर आईएगा www.mpeb.gov.in इस पर आईएगा और यहां से आप जो है नोटिफिकिशन पूरी तरह से जान सकते हैं दूसरी बात कि आपको अप्लाइ किस वेबसाइट पर जाकर करनी है तो उसके लिए वेबसाइट डिजाइन की गई है www.peb.online.in त सेंटर में से जो आप सब सी करीवी सेंटर वह उसको आप चूथ किजिए यह और क्वल्लिफिकर्स फिरसे दोह लां देता हो लांट में किये हुए होगOU इस फॉर्म के लिए अप्लाएंगे साथ में प्लस टू होना अनिवारी है डिप्लॉमा थ्री एर्स का होना भी अनिवारी है तो काफी अच्छा पोस्ट है मेरे ख्याल से आपको जरूर भरना चाहिए इंजिनिरिंग जैसे डिपार्टमेंट में आना बहुत मुश्किल होता है बहुत कम एसी वैकेंसी देखने के लिए मिलती है तो आपको निस्टी अगर आप बाहर से भी हैं मध्य प्रदेश से बाहर के भी हैं तो आपको जरूर इसमें जो है भरना चाहिए सीटें जो है इसे जो कि आपको एक लाग पोस्ट दी जाएगी इतनी पोस्ट आती हो इतनी आती रहेंगी थोड़ा सा उपर नीचे होता है तो आप इस पोस्ट को जरूर अप्लाए कीजिएगा बहुत बड़ी नोटिफिकसान रहेगी आज के लिए आपका ठीक है यह एक्जाम जो करान सब्सक्राइब मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए जाएगी